नमस्कार, मैं हूं जूली। आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. लोक जनशक्ति पार्टी के पारस गुट के बिहार प्रदेश अध्यक्ष prince raj की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। दरअसल इन पर रेप के मामले में एफआईआर दर्ज किया गया है। एक युवती ने दिल्ली के कनॉट प्लेस थाने में इनके खिलाफ रेप के मामले में एफआईआर दर्ज की है। अब अपनी गिरफ्तारी से बचने के लिए prince raj ने दिल्ली के राऊज एवेन्यू कोर्ट में एक याचिका दर्ज की थी। अग्रिम जमानत के लिए उन्होंने याचिका दर्ज की थी। आज इस मामले में सुनवाई होने वाली है। तो आज कोर्ट के फैसले के बाद पता चलेगा कि prince raj की गिरफ्तारी होगी या नहीं होगी, वो जेल जाएंगे या नहीं जाएंगे। आपको बता दें कि लोजपा के बिहार प्रदेश अध्यक्ष होने के साथ साथ वो समस्तीपुर से सांसद भी हैं। prince raj रिश्ते में chirag paswan के चचेरे भाई लगते हैं, लेकिन रामविलास पासवान के निधन के बाद जब पार्टी दो गुटों में बट गई थी तब prince raj ने पशुपति पारस का पक्ष चुना था। एलजेपी से जुड़ी एक युवती ने आरोप लगाया है कि मार्च 2020 में प्रिंस ने उसे दिल्ली के वेस्टर्न कोर्ट में बुलाकर नशीला पदार्थ पिला दिया, फिर उसके साथ दुष्कर्म किया। इसके बाद प्रिंस ने उसके साथ कई बार दुष्कर्म किया। उधर prince raj ने युवती के खिलाफ पैसे मांगने के आरोप में पहले से ही मुकदमा दर्ज कराया है। prince raj के अनुसार युवती उन्हें एक करोड़ रुपए के लिए ब्लैकमेल कर रही थी। जो भी हो, युवती के आरोप के आधार पर दर्ज एफआईआर के बाद अब prince raj की मुश्किलें बढ़ गई हैं। उन्होंने दिल्ली के राऊज एवेन्यू कोर्ट में अग्रिम जमानत की याचिका दाखिल की है। इस पर गुरुवार यानी कि आज सुनवाई होने जा रही है। इस मामले में PrincePaswan गिरफ्तार किए जाएंगे या नहीं, ये कोर्ट के फैसले पर निर्भर करेगा। एक बार फिर से बता दें कि prince raj LJP के पशुपति पारस गुट के बिहार प्रदेश अध्यक्ष हैं। रामविलास पासवान के निधन के बाद जब एलजेपी दो गुटों में बट गई थी तब prince raj ने पारस गुट का समर्थन किया था। वहीं इन सब मामलों पर प्रतिक्रिया देते हुए chirag paswan ने कहा है कि जब से ये मामला उनके संज्ञान में आया है वो तब से ही दोनों पक्षों को कह रहे थे कि वो पुलिस में जाकर कंप्लेन फाइल करें। हालांकि आपको बता दें कि जो एफआईआर दर्ज की गई है उसमें chirag paswan का नाम भी शामिल है। आरोप है कि chirag paswan ने युवती को धमकी दी थी। आपको बता दें कि जब prince raj के पिता का निधन हुआ था लोकसभा चुनाव से पहले, तो chirag paswan ने ही उन्हें समस्तीपुर से चुनाव लड़ने को कहा था। लेकिन अब जब इन दोनों के बीच दूरियां बढ़ गई हैं तो इनके खिलाफ chirag paswan बोलने लगे हैं। आपको बता दें कि जब रामविलास पासवान की बरसी हुई थी उस मौके पर भी prince raj नहीं पहुंचे थे। इससे ये साफ पता चलता है कि prince raj और chirag paswan के बीच दूरियां लगातार बढ़ती जा रही हैं। अब इस मामले में क्या फैसला आएगा कोर्ट का, ये तो आने वाले समय में ही पता चलेगा। इसी तरीके की और भी कई खबरें हैं जो लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अगर आप उन खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे Youtube चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।